हेलो बच्चों, जेईई मेन 2024 का क्वेश्चन है एट्थ अप्रैल फर्स्ट शिफ्ट का। A player caught a cricket ball of mass 150 gram moving at a speed of 20 meter per second. If the catching process completed in 0.1 second, the magnitude of force exerted by the ball on the hand of the player is. Player के हाथ पे कितना फोर्स लगेगा ये हम लोगों को बताना है। जैसे मान लीजिए कि यहाँ से एक बॉल आ रहा है, ठीक है, और उसकी स्पीड कितनी है 20 मीटर पर सेकेंड, और यहाँ पर एक ऐसे प्लेयर खड़ा है कैच करने के लिए, ठीक है, तो बॉल आके जब यहाँ पर कैच हो जाएगा तो फाइनल वेलोसिटी क्या हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा। बट मोमेंटम में तो चेंज आया ना, क्योंकि बॉल के मास में चेंज आएगा नहीं, पहले स्पीड था बाद में स्पीड ज़ीरो हो गया, तो मोमेंटम में चेंज आएगा ही आएगा, ठीक है। तो मोमेंटम में चेंज आएगा तो हम लोग को पहले चेंज इन मोमेंटम निकालना पड़ेगा। तो चेंज इन मोमेंटम में क्या लिखेंगे हम लोग, तो इसका मैग्नीट्यूड निकालो, फाइनल माइनस इनिशियल, ठीक है। तो फाइनल कितना है, ज़ीरो है, मास दिया हुआ ठीक है, बट फाइनल ज़ीरो है, और इनिशियल यहाँ पे मान लीजिए एम यू है, तो हम क्या लिखेंगे, change in momentum M U, but यहाँ पर मास हम लोगों को ग्राम में दिया हुआ है तो इसको केजी में कन्वर्ट कर लीजिए बच्चों, ठीक है। और यहाँ पर स्पीड 20 दिया हुआ है, ठीक है। अब मैं ये सब कन्वर्ट क्यों कर रहा हूँ, है ना, ये क्वेश्चन किसी के माइंड में आ सकता है, fifteen into two thirty by ten, ये किसी के माइंड में क्वेश्चन आ सकता है कि मैं कन्वर्ट क्यों कर रहा हूँ, ठीक है। तो कन्वर्ट इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि मुझे फोर्स चाहिए, ठीक है। एंड फोर्स का फॉर्मूला क्या होता है, तो according to Newton second law, देखिए according to Newton's second law of motion, second law of motion के अकॉर्डिंग क्या होता है, तो सेकेंड लॉ बोलता है कि external force is directly proportional to, या external force is equal to rate of change of linear momentum. तो rate of change of linear momentum that is delta P by delta T, ठीक है। तो डेल्टा पी तो आपने निकाल लिया है, कितना है, थ्री के जी, और ये जो मोमेंटम में चेंज आया है ये जस्ट बिफोर स्ट्राइकिंग या just before, uh, catching the ball इसका स्पीड क्या था, ट्वेंटी, जस्ट बिफोर ट्वेंटी था, एंड जस्ट आफ्टर क्या हो गया, जीरो हो गया। तो इस पूरे प्रोसेस में, uh, को चेंज होने में कितना टाइम लिया इसने, 0.1 सेकेंड का, ठीक है। तो आप क्या लिखेंगे, three upon zero point one second को वन बाई टेन लिखेंगे। तो यहाँ से आपको जो फोर्स के, अ, फोर्स के बारे में मालूम जो होगा, three into ten that is thirty newton. तो मैन के हाथ पे या मैन ने बॉल पे कितना फोर्स एग्जर्ट किया, क्योंकि न्यूटन का थर्ड लॉ के अकॉर्डिंग क्या होगा, बॉल ने अगर इतना फोर्स मैन के हाथ पे किया है तो मैन ने भी इतना ही फोर्स लगाया होगा बॉल, बॉल के ऊपर, ठीक है। तो यहाँ पर थर्टी न्यूटन का फोर्स एग्जर्ट करेगा प्लेयर के हाथ पे। तो option number three is right answer.